सो हेलो एवरिवान यह है अधीस है के कौर्टर टू के रिजल्ट तो यहाँ पर देखते हैं इस शेयर के रिजल्ट कैसे रहे हैं शुरुबात करेंगे हम इस शेयर के यहाँ पर टोटल इंकम से तो yearly basis में यहाँ पर जो इंकम है वो 554 लाग थी जो quarterly basis में 777 लाग यहाँ पर हो गई है यानि quarterly basis में यहाँ पर जो शेयर की इंकम है वो इंक्रीस होते हुए हमें यहाँ पर देखने को मिली है आगे हमें share के total expenses को देख लेते हैं yearly basis में यहाँ पर expenses जो है 528 लाग थे quarterly basis में 637 लाग यहाँ पर हो गये हैं यानि income के साथ यहाँ पर share के expense भी बढ़ते होगे देखने को मिले है total comprehensive income जो है यहाँ पर 20.62 लाग था जो quarterly basis में 103 लाग यहाँ पर हो गया है आगे हमें share के जो है earning per share को भी यहाँ पर देख लेते हैं तो earning per share जो है around यहाँ पर 18 पैसे था जो है 94 पैसे के round यहाँ पर हो गया है overall यहाँ पर analyze करने के बाद हम देख सकते हैं share के result यहाँ पर ठीकी रहे हैं इस मंद तक का टार्गेट यहाँ पर देख लेते हैं, इस मंद तक का जो share का maximum target है यहाँ पर वो around 48 रुपे से 50 रुपे का राउंड यहाँ पर आपको देखने को मल जाएगा, तो अगर आपके पास यह share है और आप यह share को यहाँ पर hold करके रखना चाते हैं, तो अपने own risk में इस शेयर को आप यहाँ पर लॉंग टर्म के प्रस्पेक्टिव से भी होल्ड कर सकते हैं